नमस्य स्टूडेंट्स वहाजम पार्ट टू स्टार्ट करने जा रहे हैं बराबर है कार्वनेंट कंपाउंड का तो पार्ट वन में हमने देख लिया था उसके इंट्रोडक्शन के बारे में और सारी चीज है ठीक है कोविलेंट बॉन्डिंग भी देखे थे और हमने बहुत आपने अपको सबको पता है कि वह आइन्स के फ़र्मेंट में होता है वेराज उनके कोवलेंट कंपाउंड होता है उनमें मॉलेक्यूल होता है क्योंके अभी देखा ह H and H, H2, Cl, Cl, Cl2, O, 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 2, N, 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 2, S दूसरा, since ये ions है, इसलिए हो hard solids होते हैं, फराबर है, बट ये क्या होते हैं, gas भी होते हैं, liquid भी होते हैं, और soft solid होते हैं, except दो, diamond और graphite, क्योंकि diamond सब सर्च्ट्राउं गर्फाइट होते हैं, these are non-volatile with high boiling and high melting point volatile मतला अपने आपको easily मज़ा है उसे में change कर देंगे but non-volatile मतला इतना easily change नहीं करेंगे and these are volatile, volatile मतला दो change कर लेंगे इसलिए उसकी boiling और molting point काफी low होती है ठीक है तीसरा electrical conductivity only compounds are good conductor of electricity but याद रखना है ये चीज़ के only in the molten state but act as a good conductor in the fused or molten state whereas covalent compounds में तो ions होते ही नहीं है इसलिए क्या लिखेंगे they are non-conductor of electricity in solid, molten or equestate कोई भी state में या में सा non-conductor होंगे 4. solubility these are soluble in water but insoluble in organic solvents so covalent compounds बिलकुल उल्टे covalent compounds पानी में soluble नहीं होते they are insoluble in water but dissolve in the organic solvent clear हो गया किसी को doubt bit है यह please सबसे important है सबसे important है तो मेरी आपसे request है कि अच्छे से लिख लीजे तो आगे बढ़ते हो उसके बाद done so next topic है हमारा allotrops of carbon and their properties what is allotrops तो एक बात मैं आपको समझाना चाहूंगा कि आप जब भी भी छोटे थे तब और शायद अभी भी आपके छोटे पाई पहना होंगे तो आपको आइडिया होंगे क्ले आती है जिसको हम इंदी में चिकनी मिट्टी भी बोलता है क्ले का बच्चे के लिए अलग-अलग shape बना के खेलने के लिए क्ले आती है क्ले एक ही होती है उससे आप circle बनाओ बरबर है उससे आप triangle बनाओ उससे आप square बनाओ उससे आप rectangle बनाओ बट बनी किस से है, क्ले से, क्ले को ही आपने अलग-अलग शेप दे दिया, क्ले को ही आपने अलग-अलग उसको फॉर्म दे दिया, बराबर है, फिर कभी-कभी उससे गाएं बनाओगे, कभी-कभी उससे आप उसके गोड़ा बनाओगे, कभी-कभी उससे आप इंसान बनाओ होगे है तो क्या क्ले है सो वैसे ही कारवन जो है अपने आपको अरेंज करके अलग-अलग shapes बना सकता है अलग-अलग अपने forms बना सकता है ठीक है तो allotropy is the property by virtue of which an element exists in more than one form and each form has different physical property but identical chemical property अर्जे को इसमें तीन चीज आई पहली चीज क्या allotropy is what it is property जिससे element है वो एक से ज्यादा form में exist कर सकता है ओके अपसे पहली property का आई exist in more than one form दूसरा each form as different physical property सबकी physical property यह लगोगी सबकी physical property in the sense कि आपने clay से अपने मिट्टी से मानलो circle बनाया तो उसका जो radius है फिर cylinder बनाओगे तो उसका radius अलग हो जाएगा कौन बनाओगे तो उसका radius अलग हो जाएगा मतलब सबकी physical properties क्या हो जाएगी उतनी clay से ही बनाओगे तो अलग clay लेली तो अलग चीज है बट उतनी clay है पहले अपने कठा करके उसको sphere बनाया फिर इकठा करके उसको आपने cylinder बनाया फिर इकठा करके उसको आपने कौन बनाया समझ में आया तो उसकी physical property सबकी क्या होगी अलग बट chemical properties सबकी से हैं क्यों बने किस्से हैं and these different forms are called allotrops और यह जो अलग-अलग forms होते हैं उसे allotrops कहते हैं नीचे देखो दिखा हुआ है पहला graphite है दूसरा amorphous carbon है तीसरा diamond है 14 fullerine है carbon nanotubes है graphene यह जो graphene नाम का बंदा है वो दुनिया का सबसे lightest material है और उसकी strands steel से भी ज़्यादा है वो nano level पर काम करता है आपके अभी scope में नहीं है इसलिए हम यहां पर नहीं पढ़ेंगा हमको यहां पर क्या पढ़ना है allotubes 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 मतब यह सब carbon से बने होगा है सब carbon से बने होगा है सब का structure अलग अलग होगी बढ़ केmical property बदलब सब बने किससे carbon clear हो गया पका चलो कितना लिख लिए यह diagram बनाने की ज़रू नहीं है सिफ आपको सब जाने के लिए है ठीक है आगे बढ़ते हैं अब अलगलग structure में हम तीन structure पढ़ेंगे पढ़ेंगे सबसे पहले diamond diamond की properties पढ़ लेते हैं उसके बाद उसका structure it is a colorless transparent substance with extraordinary brilliance due to high refractive index यह सब को पता diamond आपने सब ने देखा होगा एक तो transparent होता है बरबर है और उसमें से इतनी shine हाती है इसलिए उसके extraordinary brilliance होती है बट वो किसके कारण होती है उसका refractive index सबसे ज़्यादा होता है इसलिए 2.42 याद हो तो light chapter में पढ़ा है दूसरा it is quite heavy and extremely hard वो होची ज़्यादा heavy होगा आप बोलो सर हमने तो diamond को हत में पकड़ा है वो इतना सपीस है उसकी density काफी ज़्यादा होती है इसलिए वो काफी heavy होता है उसका mass ज़्यादा होता है और extremely hard यह तो आप जानते है उसको आप अथोड़े से वार होगे तो भी व क्यूंकि उसके पास कोई free electrons नहीं होता हर एक carbon atom दूसरे चार carbon atom से जुड़ा हुआ तो कोई भी free तो ही नहीं और share कर रहे है इसलिए वो कोई भी free electrons भी नहीं रहेगा but it has high thermal conductivity and high melting point thermal conductivity high का मतलब क्या होगा उसके अंदर से heat easily pass हो सकती है और दूसरा उसका melting point काफी high होता होता है उसका मैं shape आपको दिखाऊंगा ठीक है वो सब अपने आपको ऐसे पकड़ के बैठे रहते हैं कि उनको तोड़ना it's very difficult melting point मतलब क्या कि उसको solid से liquid में convert करना बराबन है but उसकी melting point काफी जाला होते है ठीक है अब बात कहते है उसके structure की so it is a giant molecule of carbon atoms in which each carbon atom is bonded to four other carbon atoms forming a rigid three dimensional network structure which is responsible for its hardness sorry क्या बोला हमें कुछ पता नहीं चाला समझो giant molecule of carbon मतलब एक बड़ा सा carbon का molecule है जिसमें हर एक carbon molecule दूसरे चार carbon molecule के साथ जूड़ा हुआ है okay bounded to four other carbon forming a rigid three dimensional structure three dimensional structure मतलब 3D structure इसको आप चारो दरब से देख सकते है और वो आप उसको feel कर सकते है 3D structure मतलब diamond आपने देखा 3D structure सबको पता है और यही reason है कि वो काफी hard होता है उसका network इसी साथ से होता है दूसरी पास हम बात करूं तो अगर आपने गोल पोस्ट देखा होगा उसमें net लगती है फिश पकरने के लिए जो net लगती है उन सबका जो structure होगा वो ही structure किसका होता है diamond का होता है okay moreover a lot of energy is required to break the network of strong covalent bonds in the diamond crystal therefore its mantling point is very high अब उनके जो बीच के bonds होते हैं उनको तोडने के लिए काफी जादा energy चाही होती है 100, 200, 200, 300, 400 degree नहीं बहुत ही जादा heat देनी पड़ती है तब वो उसके bond टूटेंगे और तब उसके बाद वो change होगा बराबर है कभी-कभी तो बोला जाता है 23,000 degree Celsius भी temperature उसको चाहिए तो यह उसकी property है यह उसका structure है बराबर है please pause the video and note it down यह रहा उसका structure है साथे बनाना नहीं है याद रखना आपको exam में आया तो काम आ सके हर एक carbon atom है वो दूसरे 4 carbon atom से जूड़ा हुआ होता है अब उसर यहां पे तो वो 3 सही जुड़ा हुआ है देखो हो यह carbon atom है 1,2,3 और 4 हो गया यह carbon atom 1,2,3 और 4 अब उसर यह carbon atom देखो यह carbon atom 1,2,3 और 4 हो गया इसर यह carbon atom 1,2,3 तो यह चौथा कहा आगया छोटा सा पार्ट ली है इस साइड भी हो सकता है यह इस साइड भी हो सकता है तो ऐसा नहीं मानना है कि वह चोथा दिख नहीं रहा तो बह एक इस northern नहीं करेगा हमेचा वो एक carbon atom दूसरे चार carbon atom से जुड़ा होता है और जो दोनो carbon atoms के 20 का जो bond होता है bond उसकी length होती है 154 picometer, picometer मतलब कितना होता है, 154 into 10 raise to minus 12 meter, okay clear हुआ, एक note याद रख लेना, diamond can be prepared artificially by subjecting pure carbon diamond आप artificially, यह सारे तो naturally acting होते हैं, आप laboratory में भी synthetic भी बना सकते हैं, क्या करना है pure carbon लेना है उसको इतना ज्यादा pressure देना है अब वो कितना ज्यादा pressure है, तो वो scientist लोगों को पाता, और बहुत ही ज्यादा pressure देना अब इसके कारण क्या होगा कि वो जो diamond है sorry, वो जो carbon है किसमें convert हो जाएगा diamond में convert हो जाएगा, ठीक है इस synthetic diamonds are small but are indistinguishable from natural diamond but since इसको आप laboratory में बना रहे हो तो आप उसको पता नहीं कर रहा हो कि पई कौन असली है और कौन नकली है दोनों आपको क्या लगेंगे same लगेंगे, clear हुआ physics is very important point अच्छे से लिख लीजे, फिर हम दूसरे structure की तरब आगे बढ़ें मैं वापिस बता रहा हूँ, यह diagram बनाने की जरूर नहीं है बनाओ के तो अच्छा है, याद रह जाएगा बागी बनाने की जरूराज नहीं है ठीक है, pause the video and note it down ओके बटा दो, अब जब हम second देखने जा रहे हैं उसका नाम है graphite graphite आप सब लोगों ने देखा होगा pencil की lead पे होता है graphite बराबर है, उसकी properties क्या होता है it is greyish black, opaque substance सबसे मेला क्या वो greyish black बराबर है, black होता है आपने pencil की nib देखी होगी तो वो generally आपके पास अभी compass में होगी देख लो, क्या होता है greyish black होती है और वो opaque होता है दूसरा, it is lighter than diamond smooth and slippery touch वो diamond से भी smooth होता है और उसका touch जो है वो काफी slippery होता है ओके, lighter than diamond diamond से smooth क्या, diamond से वो light होता है smooth होता है, slippery touch दूसरा, it is good conductor of electricity क्यों, diamond जो है वो bad conductor है तो ये क्यों good conductor हुआ because उसके structure के कारण due to the presence of free electron ये जो हम structure पढ़ेंगी तब आपको पता जलेगा but it is a bad conductor of heat diamond और graphite दोनों opposite है diamond क्या था, good conductor of heat था ये bad conductor of heat है अब ये उसके पास ये free electron है और कभी भी basically electricity मतलब क्या flow of charges ठीक है, charges को आप flow करोगे तो electricity generate होगी तो उसके पास charges मतलब electron पढ़ा है वो free electron है वो move होता रहेगा तो electricity कहने करें अब उसका structure कैसा होता graphite crystal consists of layers of carbon atoms और sheet of carbon atom वो ऐसे एक क्यों पर एक क्यों पर एक क्यों पर ऐसे sheet हो थी होगी ठीक है now, each carbon atom in graphite each carbon atom in graphite layer is joined to three other carbon atoms by a strong covalent bonds to form a six hexagonal rings a flat hexagonal ring एक carbon atom दूसरे तीन के साथ जोड़ा है गरस diamond में क्या था एक carbon atom चार के साथ जोड़ा था यहाँ पर एक carbon atom तीन के साथ जोड़ा है तो carbon को चाहिए चार तीन जोड़ लिये तो चौथा जो पाट है वो तो free बचा इसलिए वह आपे presence of free electrons आया अवेवर दो fourth electron of each carbon atom is free which makes it a good conductor of electricity वो free है इसलिए वो easily swim सकता है तो various layers of carbon atom in graphite are held together by weak venerable force तो यह तो इसके के काराण वो smoothly ऐसे गूम सकते हैं आया समझ में clear हुआ so please लिख लीज़े फिर मैं आपको जो structure बताता हूँ तो उसमें आपको exactly पता चलेगा ठीक है अब देखो ऐसा structure होता है graphite का देखो यह जो graphite है वो कितने के साथ जुड़ा हुआ एक दो और तीन हो गया similarly यह graphite हो कितने के साथ जुड़ा हुआ एक दो तीन similarly यह graphite एक दो अब बोले से तीसरा का तो तीसरा यहां पर उसका सिर्फ छोटा सा पार्ट लिया है अब यह जो है वह फॉस्ट शीट है यह जो है वह second sheet है और यह जो है वह third sheet है अब उनके बीच में यह जो dot dot है उनको हम क्या बोलते हैं weak wonderwalls force ठीक है अब उसे के कारण यह एक दूसरे पर क्या हो सकते हैं slide हो सकते हैं इसलिए वह क्या होते हैं slip rain touch clear हो गया इसलिए हो क्या होते है slip rain touch ठीक है ओके यह diagram भी याद रख लेना बना ना हो तो बना सकते हो याद रखना और दूसरा hexagonal structure की बात करते हैं अब जो पहले दो एक्जांपल थे diamond और graphite वो naturally existing है यह इसको उन्होंने laboratory बनाया यह these are recently discovered allotropic form of carbon which are prepared for the first time by तीन लोगों ने HW Kroto ने, Smallie ने और Robert Kurt ने by the action of laser beam on the vapors of graphite graphite के vapors पे laser beam आई आप लोग यह मत करना आपके पास pencil होगे उसकी graphite की beam पे laser मारोगे तो उससे नहीं होता है यह पूरा graphite उनका अलग होता है laser अलग होती है frequency अलग होती है पूरा environment ऐसा create किया ज्यादा laboratory में फिर बनता है फिर उन् the first non fullerine was C60 which contains 60 carbon atoms तब उनको fullerine सबसे पहले मिला और यह fullerine नाम क्यों दिया वो भी आ गया atom ठीक है आपको मुझे पता है सबसे दिमाग में आपको सबसे पहले आएगा कि fullerine नाम क्यों दिया हा तो 60 carbon atoms जूड के उन्होंने एक ऐसा ball जैसा structure बनाया ठीक है अब उसमें थो थोड़े बहुत 70 carbon atoms वाले भी थे थोड़े बहुत 200 300 350 तक है थे ओके थे थोड़े बहुत ही वह भी ज्यादा तर C60 ही था 60 carbon atoms अपने आपको इस शेप में आरेंज कर दिया अब मैं आपको बूच हूँ यह कौनशा शेप है तो आप बोलो भी सरी तो बॉल का शेप है बॉल इसका डाइग्रम हमारे अमेरिकन आर्किटेक्ट रोबर्ट बगमिस्टर फुलर ने दिया था पहली बार पहली बार रोबर्ट बगमिस्टर फुलर ने दिया था तो उसी के नाम पे उन्होंने उसका नाम रखा फुलरें तो के फुलरें वाज नेम्ड बगमिस्टर फुल अगे इसलिए ठीक है तो this is the reason अभी ये तो उन्हों ने लिबरेटरिम बना है बट रिसन डिस्कवरी ये भी बताती है कि बहुत डिस्टेंट स्टार्स हैं बहुत दूर स्टार्स हैं वहां पे थोड़े बहुत वह स्टार्स पूरे फुलरीन के बने हुए हैं इसका मतलब तो candle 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 की जो black part होती है ना उसमें थोड़ा सा ट्रेसीस में C60 होता है तब उनको जीरे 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 एसा डिस्कवर करतेगा है फो अर्थ में भी एसा पाया जाता है मतलब ये भी full range भी natural structure सी होते हैं असा नहीं एक अर्टिफिशल बनाये गये हुए हैं clear हुआ ठ अब देखो ऐसे full range बहुत सारे structures होते हैं C24 भी होता है 28 भी होता है 32 भी होता है 36 भी होता है 70 60 और 50 इतने सारे full range के structures हो सकते हैं तो ये सिर्फ आपको just for your kind knowledge मैंने बता दिया बाकी अभ्याद रखना नहीं है ठीक है अब जो last or final आज के लिए final topic देखने जा रहे हैं उसका न starting of the lecture मैंने आपको बता है था कि हमारे आसपास की more than 99% चीजे जो है वो carbon से बनी हुरी है तो carbon क्यों इतना सब के साथ mix हो जाता है उसके तीन रिजन है versatile nature मतलब वो किसी के साथ भी mix हो जाएगा the estimated number of carbon compounds known today is about 3 million 30 lakhs आज अर्थ पे around 30 lakhs carbon atoms के compounds है अलगग शोट है but now the question is which property और properties of carbon is or are responsible for the formation of such large number of compounds इतने सारे compounds तो किसी और element के तो होगे ही नहीं तो ऐसी carbon की कौनसी property है तो पहली property तेन प्रॉपर्टी है पहली प्रॉपर्टी मेजर दो है और तीसरी सबसिडियरी है तो पहली प्रॉपर्टी है Catenation नाम याद रखना Catenation देखो कार्बन जा है न वो खुद के साथ लिंक होता है खुद के साथ लिंक होता है in the sense कि एक साथ बहुत सार ऐसे कार्बन जूड सकते हैं एक साथ बहुत सार ऐसे कार्बन ब्रांच में बना सकते हैं या एक साथ बहुत सार ऐसे कार्बन एटम्स हैं जो वो रिंग बना सकते हैं तो इस तरह यह तो मैंने just example लिया ऐसे तो बहुत सारे compounds हो सकते हैं इसके तो वो खुद के साथ link हो सकता है उस property को बोलेंगे catination जैसे यह देखो यह long है straight यह है branched और यह है rings वो अलग-अलग format में बन सकता है carbon shows maximum catination in the periodic table due to its small size and strong cc bond सबसे यादा क्यों यह catination बनाता है दो reason के कारण एक तो उसकी size सबसे छोटी है और दूसरा कि 2 cc bonds c के बीच में जो bonds होते हैं वो काफे strong होते हैं hence वो stable होता है इसलिए सबसे यादा catination यह लिखाता है तो क्या carbon के लावा और कोई नहीं दिखाता है दिखाते हैं कारण के लावा दो और हैं एक है sulfur और दूसरा silicon जो ऐसी self linking की tendency दिखाते हैं that is catination दिखाते हैं but carbon जीतनी नहीं carbon को थो आपको मैं एक compound का नाम देता हूं P17S35OON है 17 carbon atoms होते हैं इसमें एक साथ joint और यह क्या पता है? soap है जिसको आप सुबे सुबे उटके ना आते हो 17S35OON होते हैं clear हुआ but sulfur तो हमने देखा था silicon जादे जादे ऐसा ही 4 बन सकता है but इसके लाव तो कोई नहीं दिखाता है तो याद रखना एक मार्ग में कोशिन आ सकता है sulfur and silicon also have a tendency to show the property of self linking that is catination but to a much lesser extent due to less bond energy और less bond काफी कम bond energy के कारण होता है इसलिए ठीक है clear हो गया please pause the video and note it हम जल्दी से अब यह bond energy less है इसलिए इनके बीच में bond easily तूट जाएंगे यह बात चल रही है और कुछ बात नहीं चल रही है ठीक है तो यह रहा देखो यह है straight chain यह है branched chain आपको नहीं है सिर्फ समझाने के लिए मैंने आपको बता है और जो दूसरी प्रोपर्टी जो सबसे important है वो है tetra valency tetra मतलब 4 और valency मतलब last में उसके चार electron चाहिए carbon belongs to group 14 of the periodic table its atomic number is 6 and the electronic configuration is 2,4 2,4 2,4 मतलब उसको octet fulfill काने के लिए और 4 चाहिए वो हमारे detailed discussion last lecture में हो सुका है thus it has 4 electrons in the outermost cell last cell में उसके 4 electron होते है hence its valence is 4 that is it is capable of bonding और pairing with 4 other carbon atoms और with the atoms of some other mono element like hydrogen, halogen, bromine etc इसलिए वो क्या करेगा दूसरे 4 के साथ वो combine हो सकता है मान लो के वो H के साथ भी हो सकता है और वो Cl के साथ भी हो सकता है brumine के साथ भी हो सकता है किसी के साथ भी हो सकता है mono valence मतलब कि जो single valence ही वाले होते है उनके साथ वो combine हो सकता है ओके ये भी दूसरी important property है तीसरी property है tendency to more multiple bonds ऐसा को जरूरी नहीं है कि वो mono valence के साथ हो सकता है जैसे आपको पता है carbon dioxide वो double bonds भी बनाता है उसके अलावा एक और structure है HCN, hydrogen cyanide वो triple bonds भी बनाता है दू टू इस small size carbon has a strong tendency to form multiple bonds by sharing more than one electron pair with its atoms और with the atoms of other elements like oxygen, nitrogen, sulfur और एक्सेटरा oxygen के साथ भी, nitrogen के साथ भी सब के साथ वालग अलग bonds बनाता है As a result, it can form a variety of compounds that are exceptionally stable इसलिए वो अलग-अलग-अलग double bonds, single bonds, triple bonds वाले कितने सारे compounds बना सकता है इसलिए तो आज उसके 30 like compounds हमको आज तक known है ओके तो ये जो तीन region है जिसके carbon जो है वो इतने सारे compounds बनाता है ठीक है? तो आज का lecture हम यही पर छोड़ते हैं प्लीज अच्छे से लिख लीजेगा और यह lecture बहुत important है इसमें से बहुत सारे questions आएंगे next lecture में हमारा chapter खतम हो जाएगा थूड़ा बहुत part बाकी है वो हम देखके खतम कर देंगे और exercise में भी किने चुने 4-5 questions है यह वो मैं आपको बता दूँगा कौन से कौन से है तिल दें study well, take care और अच्छे से बढ़े करें ओके बिटा, bye